नमस्कार स्टूडेंट, कैसे हो, क्या हाल चाल है? मैं समझता हूँ कि आप बहुत ही अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे वहाँ मस्त होंगे। जानते हो, तुम्हें अगर कंपार्टमेंट एग्जाम में पास होना है डेढ़ से दो महीने के अंदर, तो निश्चित रूप से आप इस वीडियो को आखिरी तक देखो, क्योंकि इसमें छः नंबर वाला सवाल मैंने बताया है, फिर चार नंबर वाला, चार नंबर वाला, चार नंबर वाला, टोटल चार सवाल इस वीडियो के अंदर मैं कवर कर रहा हूँ। तो जो बच्चे हिम्मत जुटा के परिश्रम करके देखेंगे, लिखेंगे, समझेंगे तो उनको तो पूरा का पूरा समझ में आएगा। लेकिन जो जा चुके हैं उनकी किस्मत भी उनके नसीब से जा चुकी है, बस ऐसे ही समझो। बाकी जो 2025 में एग्ज़ाम देना है, जिनको नए बच्चे हों या पुराने बच्चे हों, वे लोग भी इसको देखें, क्योंकि वही सिलेबस तो मैं पढ़ा रहा हूँ जो अगले साल, अगले साल, अगले साल, पिछले साल, पिछले साल, पिछले साल, हर साल काम आता है। जो टॉपिक कट गया उसको छोड़ के पढ़ा रहा हूँ। तो पूरा वीडियो इत्मीनान से आप देखिए, ध्यान से देखिएगा, मज़ा आएगा। तो वीडियो लाइक, शेयर, कमेंट आप करना। पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लो यार। डिस्क्रिप्शन में कंपार्टमेंट बैच का लिंक है, पेमेंट करके जाके ज्वाइन कर लो। तुम अगर पाँच दिन में भी चाहोगे ना तो पाँच दिन में तैयारी करा दूंगा, बस अब इससे ज़्यादा नहीं बोलूँगा। लेकिन अभी से तैयारी करोगे तो आराम आराम से, अब पाँच दिन पहले तैयारी करोगे तो समझ लो बहुत ज़्यादा प्रेशर में रहोगे, ब्रेन फट जाएगा। लेकिन चाहते हैं कि आराम से तैयारी करो, सब कुछ सुरक्षित रहेगा। चलिए शुरू करते हैं आज का सवाल। आज का पहला सवाल हमारा हमारे लिए छः नंबर हमारे स्क्रीन पे है। देखिए छः नंबर सवाल क्या कहता है। छः नंबर सवाल कहता है भैया कि इतना लेकर चलते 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 तुम इतना लेकर आओ। कहने का मतलब बायां पक्ष लेके चलना, दायां पक्ष लाना है, यही सिद्ध करना है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं इसका बायां पक्ष। विशाल जी आप कंटिन्यू रखिए। हम्म हम्म। देखिए बच्चों, हम इसका बायां पक्ष लेते हैं, left hand side. Left hand side कुछ लोगों को लिखने ही नहीं आता है। देखो बराबर का जो ये चिन्ह है ना, इस चिन्ह से इधर का जितना हिस्सा है ये सब क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है। ठीक है, चलिए तो हम इसको लिख लेते हैं। बड़ा मजा आता है इस वा, ये वाला सवाल करने में। सारा का सारा लिखना है हमें। क्या लिखना है, A square, A square plus A B, फिर क्या लिखना है ए बी, फिर क्या लिखना है बी सी, फिर बी स्क्वायर, फिर B square plus B C. फिर ये देखो A C plus C square, फिर ए सी, फिर सी स्क्वायर। यहाँ तक लिखा, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं है, सब कुछ क्लियर है। अब देखो मैं बताता हूँ, मेरी बात सुनते जाओ, जो मैं वो लिखता हूँ उसको देखते जाओ बस। जिसको सुनना और देखना आएगा ना वो समझ जाएगा। ध्यान से देखो बेटा, बहुत मौज आने वाला है इस सवाल में। क्या है, इन चारों में जरा विशेष ध्यान देना, इसमें, इसमें, इसमें विशेष ध्यान देने वाली बात है, इसमें भी और इन दोनों में भी और नीचे वाला में भी, इसमें इन दोनों में और नीचे वाले, यानी सबसे ऊपर, सबसे नीचे और बीच वाले दोनों में क्या चीज कॉमन होगा, ए कॉमन हो जाएगा। You can take common A, आप ए को कॉमन ले सकते हो, ले सकते हो तो ले लो, ले सकते हो तो ले लो। तो इन सब में हमने क्या किया, ए कॉमन ले लिया। तो इसी तरीके से देखिए यहाँ भी बी है, यहाँ भी बी है, यहाँ भी बी है, यहाँ भी बी है, चारों में बी कॉमन हो जाएगा तो बी कॉमन ले लो। इसी तरीके से सी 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 सी, इन चारों में क्या है, सी कॉमन हो जाएगा। समझ गए? कॉमन लेने के बाद यहाँ पर ए, ए बचेगा, यहाँ पर भी ए, यहाँ से ए कॉमन हो गया तो सिर्फ इसमें बी बचेगा, इसमें ए कॉमन हो गया सिर्फ बी बचा। ऐसे इसमें बी कॉमन हो गया तो सी बचेगा, बी बचेगा, यहाँ भी बी बचेगा प्लस सी बचेगा। ठीक है, सी कॉमन हुआ है तो बचेगा ए प्लस सी, यहाँ से ए, यहाँ से सी। समझ गए बेटा? पहली लाइन से जो कॉमन लिया गया वो ए है, बीच की लाइन से जो कॉमन लिया गया वो बी है, आखिरी लाइन से जो कॉमन लिया गया वो सी है। एकदम साफ सुथरा बता रहा हूँ, बाद में ये मत कहना कि सर जी मेरे को समझ में नहीं आया, क्योंकि मैं भाई देखो मैं ये मानता हूँ कि मैं सिर्फ कमज़ोर छात्रों को यूट्यूब पर पढ़ाता हूँ, तो कमज़ोर छात्रों को ज़्यादा लो लेवल से समझाना पड़ता है, इस वजह से मैं इतना लो लेवल में जा रहा हूँ। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगला सवाल, <clears throat> अगला स्टेप इसका। बराबर के ठीक नीचे बराबर, ए बी सी जहाँ पर है वहीं पर रहेगा। अब क्या करना है जरा उसको सोचिए, अब क्या करना है जरा उसको हम सोचते हैं, ध्यान से, इत्मीनान से, ध्यान से देखो। अब क्या करेंगे हम, जोड़ेंगे। क्या? इसको इसको इसको, इन तीनों को एक में जोड़ेंगे, ठीक है? तीनों कॉलम को एक में जोड़ेंगे तो A plus C plus A plus C, ठीक है? देख रहे बेटा, A plus C plus A plus C, A plus C plus A plus C, A plus B plus B plus A, A plus B plus B plus A, B plus B plus C plus C, B plus B plus C plus C. बाकी इसको कुछ मत करो, जैसे है वैसे रहने दो। C B B plus C, A plus C A C. तो यहाँ पर क्या हुआ, ये लाइन कैसे मिली? पहले कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम जोड़ने पर मिली है। तो यहाँ पे लिखना है कि कॉलम वन को चेंज किया, column one plus column two plus column three से। क्लियर? एंड आप देखो आगे, आगे देखो, बहुत मजा आएगा। बराबर ए बी सी ऐसे ही रहने दो। ध्यान से देखो, ए प्लस सी यहाँ एक बार, ए प्लस सी यहाँ एक बार, दो बार ए प्लस सी है ना, तो लिखेंगे क्या हम, दो बार ए प्लस सी। इसी तरह से ए प्लस बी यहाँ एक बार है, ए प्लस बी यहाँ एक बार है, तो कितनी बार है, दो बार ए प्लस बी। ऐसे देखो, आ, बी प्लस सी ये दोनों है और बी प्लस सी ये दोनों है, बी प्लस सी और बी प्लस सी, दो बार बी प्लस सी है। नहीं समझे यार, टू बी ये जोड़ेंगे टू बी, ये जोड़ेंगे टू सी, देखो टू बी टू सी है ना इसमें। बाकी इन दोनों लाइनों को फर्स्ट को बीच वाली को जैसे है वैसे लिख देंगे, C B B plus C, ठीक है, बंद कर दो बेटा, और A plus C A C, clear. अच्छा अब आगे बढ़ते हैं मेरे मित्र, आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखिए, आगे बढ़ते हैं। चलो पूरा का पूरा समझ में आ रहा, कोई बच्चा बच्ची ये नहीं कह सकता कि गुरुजी आ नहीं रहा समझ में, क्योंकि मैं इतना इत्मीनान से बता रहा हूँ ना, जो तेज बच्चा देख रहा होगा वो गुस्सा आ रहा होगा कितना धीरे क्यों बताते हो गुरु, हम स्लो बताते हैं गुरु, आप धीरे हो, अगर पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। अब देखो पहले कॉलम में तीनों में टू है ना, तीनों में टू कॉमन हो जाएगा, तो अब क्या करेंगे, टू कॉमन ले लेंगे, two A B C, A B C पहले से है, टू और कॉमन ले लिया, बचा आपका ए प्लस सी, A plus B B plus C और ये जैसे सी है बी है बी प्लस सी है, और ए प्लस सी है ए है सी है। यहाँ तक समझ में आया मेरे भाई? ठोकर नहीं खाओगे अगर मेरे से पढ़ोगे। संभाल के दिखा रहा हूँ, संभाल के समझा रहा हूँ। देखो, ध्यान से देखो, बराबर टू ए बी सी रहने दो। अब क्या होगा, गौर से देखो, हम बीच वाले में से पहले वाले को घटा के बीच में लिखेंगे, ठीक है? यानी इस लाइन को हम परिवर्तित नहीं करेंगे, जैसे है वैसे लिख देंगे, ठीक है? A plus C, A plus B, B plus C. C में से इसको घटाएंगे, ध्यान दो, सी में से इसको घटाएंगे तो मैं घटा के दिखा देता हूँ। सी में से घटाना है किसको, ए प्लस सी को। तो सी में से घटाएंगे, कोष्टक खोलिए, minus A minus C, C और सी कट गया, क्या बचा, माइनस का ए, क्या बचेगा यहाँ, माइनस का ए बचेगा, ठीक है। ऐसे बी में से घटाना है ए प्लस बी को, तो देखो B minus A plus B, तो B minus A minus B, B भी कट गया, क्या बचा, माइनस ए, ठीक है, समझ में आया। ऐसे ही बी प्लस सी में से बी प्लस सी घटेगा, पूरा पूरा खत्म, जीरो आ जाएगा। अब क्या होगा, इसमें से भी इसको घटाएंगे, तीसरे कॉलम से पहले कॉलम को घटाना है। ए प्लस सी में से ए प्लस सी घट जाएगा जीरो, ए में से ए प्लस बी घटेगा माइनस बी, सी में से बी प्लस सी घटेगा तो माइनस बी। जैसे ये माइनस ए माइनस ए आया ना, उसी तरह ये माइनस बी माइनस बी आएगा। समझ गए बेटा, समझ गए मेरे चेले। आगे देखो, आगे तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी, बस देखते जाओ, देखते जाओ, कमाल मेरा, देखते जाओ। बराबर टू ए बी सी। अब क्या होगा, ध्यान से देखना है, बीच की लाइन में ए कॉमन हो जाएगा ना, हो जाएगा। अरे भाई ए यहाँ है, ए यहाँ है, जीरो में तो सब कुछ है, जीरो में से कुछ भी कॉमन ले सकते हैं, जीरो में सब कुछ समाया हुआ रहता है। तो बीच की लाइन से ए कॉमन लेके बाहर निकालेंगे, यहाँ आएगा ए पहले से है, एक बार और ए आ रहा है यहाँ पे, तो ए पर ए आएगा तो ए स्क्वायर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर। अब इस लाइन में से क्या कॉमन हो जाएगा, बी कॉमन हो जाएगा ना, तीनों में बी है, जीरो में भी बी है, जीरो में सब कुछ है। तो इसमें से जब बी कॉमन लेंगे तो इस बी पे आएगा तो क्या बनेगा, स्क्वायर, ठीक है। तो जो बच रहा वो लिख दो, ए प्लस सी बच रहा, ए प्लस बी बच रहा, बी प्लस सी बच रहा, ये कॉमन हो गया तो माइनस ए, ये भी कॉमन हो गया माइनस ए, और सॉरी कॉमन हुआ ना तो माइनस वन बचेगा, माइनस वन बचेगा और ज़ीरो। ए कॉमन होके बाहर निकल गया तो यहाँ पर क्या बचेगा, one minus one minus one zero, फिर ज़ीरो है ये, माइनस बी जब कॉमन हो गया तो सिर्फ बचेगा माइनस वन और यहाँ भी माइनस वन। ठीक है, समझ गए इतना, इतना आप समझ गए। अब देखो अब क्या करना है, उसे समझने का प्रयास करना है। ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, छः नंबर वैसे नहीं मिलेगा, फोकट का नहीं मिलता है। माइनस चिन्ह को भी कॉमन लीजिए, two A square B square C, इस लाइन में माइनस चिन्ह तीनों में है, जीरो में सब कुछ है, कुछ भी कॉमन लेना चाहो जीरो में से मिल जाएगा। माइनस सिर्फ कॉमन लेंगे और इसमें से भी माइनस सिर्फ कॉमन लेंगे, तो एक माइनस इसमें से निकला, इसमें से भी एक माइनस निकलेगा। जब दो गो माइनस मिल जाएगा तो दोनों माइनस का गुणा क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। दोनों माइनस का गुणा क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है भाई। ठीक है, आ रहा समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ए प्लस सी ऐसे रहेगा, ए प्लस बी ऐसे रहेगा, बी प्लस सी ऐसे रहेगा। ये वन वन ज़ीरो हो जाएगा, वन वन ज़ीरो और ये ज़ीरो वन वन। ठीक है, यहाँ तक जो बच्चा बच्ची समझ गया है वो बहुत अच्छा समझ गया है, किस्मत में उसके बहुत कुछ अच्छा अच्छा लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। ध्यान से देखना, इत्मीनान से देखना, कुछ भी दिक्कत होगी तो कमेंट करना। देखो अगला सवाल क्या कहता है, मतलब अगला स्टेप क्या कहता है, ध्यान से देखो। ये two A square B square C ऐसे रहेगा, इसका प्रसार करेंगे, प्रसार करेंगे इसके हिसाब से, जीरो के हिसाब से कर देते हैं। ठीक है, जीरो के हिसाब से कर दे चाहे रहने दें, इधर इस कर देते हैं। पहले इसको लिखेंगे, लिखेंगे ए प्लस सी, तो ये लाइन ये लाइन छोड़ देंगे तो वन का वन में गुणा करेंगे तो वन आएगा, माइनस जीरो का इसमें करेंगे तो जीरो आएगा। ठीक है, प्रसरण कर रहे हैं, फिर माइनस में वन लिखना है, यहाँ पे कोष्टक बनाएंगे, ये लाइन और ये लाइन छोड़ देंगे, बाकी ए प्लस बी का गुणा वन में करेंगे तो ए प्लस बी आएगा, माइनस बी प्लस सी का गुणा वन में करेंगे तो माइनस बी माइनस सी आएगा, क्योंकि माइनस चिन्ह लगा के गुणा करना है तो बी प्लस सी के पहले अगर माइनस लगा रहेगा तो चिन्ह उसका चेंज हो जाएगा।
लास्ट वाला क्या ज़ीरो है, तो प्लस ज़ीरो लिख दीजिए। अंदर कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ज़ीरो वाले में सब ज़ीरो हो जाएगा, इसका इसमें गुणा ज़ीरो, इसका गुणा एक। अंदर लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बाहर ज़ीरो है, अंदर कुछ भी लिखोगे तो ज़ीरो ही होना है, उसको इस नाते छोड़ दो। आगे बढ़ो, देखो आगे अब क्या होगा, वन में से ज़ीरो घटाएंगे तो क्या आएगा, वन आएगा। और वन का गुणा ए प्लस सी में करेंगे तो ए प्लस सी ही रहेगा। और बाहर वाला लिख लो two A square B square C, और ये क्या रह गया ए प्लस सी। इधर गुणा करो, बी और बी कट जाएगा, ए माइनस सी बचा है, तो माइनस वन का गुणा ए में करेंगे तो माइनस ए, माइनस वन का गुणा माइनस सी में करेंगे तो प्लस का सी। इधर सब कुछ जीरो हो गया है। अब यहाँ देखिए माइनस ए प्लस ए कट जाएगा, क्या बचेगा सी और सी बचेगा, सी और सी जोड़ेंगे क्या हो जाएगा टू सी, सी और सी जोड़ेंगे क्या हो जाएगा टू सी। ठीक है, ये बाहर आपका two A square B square C गुणे, यहाँ पर गुणे का सिंबल है, सी और सी बच गया तो हो गया two C, minus A plus A cut गया है तो क्या हो गया टू सी। अब टू का गुणा टू में कर दो, दो दूना चार, A square B square C का गुणा सी में जब होगा तो सी स्क्वायर बराबर राइट हैंड साइड। ये हुआ आपका खूबसूरत आंसर, खूबसूरत सलूशन। अब ऐसा अगर आप एग्जाम में करते हो तो निश्चित रूप से आपको पूरा पूरा नंबर मिलना है, कटना नहीं है आपका। ठीक है, नंबर पूरा पूरा आपको मिलना ही मिलना है, कटना नहीं है। ठीक है, तो ये है सवाल का स्ट्रक्चर। देखिए मैंने कितना अच्छे से मेहनत से इसको मेंटेन किया है। मेरा बराबर का चिन्ह देख रहे हो बेटा, एक सीध में जा रहा, देखो बराबर का चिन्ह एक सीध में हमारा जा रहा। कितना अच्छे तरीके से दिख रहा मेरा सवाल, कितना मस्त दिख रहा है। मैं अपनी तारीफ इस नाते कर रहा हूँ ताकि आप मेरे को फॉलो करो, आप भी ऐसी कॉपी लिखो, आपको भी एग्जामिनर खुश होकर के नंबर देता चला जाए, काटने के बारे में ना सोचे। ठीक है, चलिए तो अब हम अगला सवाल बताते हैं मेरे भाई, किसको किसको समझ में आ गया comment में लिखेगा। ये सवाल देखो, ये सवाल चार अंक में है, ये सवाल आपका चार नंबर में एग्जाम में पूछा जाएगा। जरा हम इस सवाल के बारे में भी विचार करते हैं, देखते हैं कि इसका कैसे सॉल्यूशन होगा। ध्यान से देखो, D y by d x ज्ञात करना यानी अवकलन करना है। डायरेक्ट कर रहा हूँ, यक्स पे घात तीन का अवकलन क्या होगा? तीन, पहले आ जाएगा क्या चीज़? तीन यक्स पे घाते इस तीन रुपया में से क्या करोगे? एक रुपया चुरा लो, पैसे नहीं है चुरा लो। रील देखे हो ना, शॉर्ट वीडियो देखे हो यूट्यूब पर या इंस्टा पे? तो तीन को शुरुआत में करके यक्स पे तीन घात रहेगा, एक घात चुरा लेंगे, हो गया। अब इसमें अलग नियम लगेगा, दो फलन के गुणनफल का अवकलन। तो पहला फलन ऐसे रहेगा, दूसरे का अवकलन प्लस दूसरा फलन ऐसे रहेगा, पहले का अवकलन एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स होगा। अब इतना कैसे आया जितना मैंने घेर दिया है, इतना सिर्फ इसके इसमें से पैदा हुआ है, सिर्फ इसमें से इतना पैदा हुआ है। अब ये हुआ कैसे आपको समझा नहीं सकता मैं, क्योंकि मैं बड़ा सवाल कर रहा हूँ तो ये छोटी चीज़ उसमें नहीं बता सकता हूँ। और बताऊंगा, अगर आप मेरा पेड कोर्स लेते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन होते हैं तो वीडियो कॉलिंग जब आप पढ़ेंगे तो मैं आपको सब बताऊंगा, एक एक रत्ती मैं बताता हूँ। अलग से भी वीडियो रिकॉर्ड करके दे देता हूँ कि भैया तू समझो, तुमको पास होना है, तुम फेल हो, तुम कंपार्टमेंट वाले हो, तुम्हारे लिए ज़रूरी है पढ़ना, सीखना ज़रूरी है, इस वजह से ऐसी मेहनत करता हूँ। तो बेटा आप मान के चलो कि ये सब आपके बाएं हाथ का खेल हो जाएगा, कुछ रहेगा नहीं, ठीक है। और प्लस इसका भी दो फलन का गुणनफल है, ठीक है। तो लिखेंगे प्रथम फलन प्लस द्वितीय फलन का अवकलन प्लस द्वितीय फलन इंटू प्रथम का अवकलन हो गया, ठीक है। फिर y पे घात तीन का अवकलन करेंगे तो y पे घात तीन का अवकलन कैसे होगा, ध्यान से देखिए। Y पे घात तीन का हो जाएगा three y square into d y by d x. इक्यासी का अवकलन कितना होगा नहीं मालूम है तो मैं बता दूंगा जीरो होगा। और पूरी गारंटी लेता हूं समझाने का, नहीं समझ में आया तो फीस रिटर्न, ऐसी पॉलिसी है हमारी। यहाँ पे नहीं समझा रहा हूँ जानबूझ करके क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा और पर्सनल क्लास में जो बच्चे आते हैं उनको टाइम दिया जाता है। तो यहाँ ये थ्री एक्स स्क्वायर को लिख लीजिए, ध्यान से देखिए, थ्री एक्स स्क्वायर हमने लिख लिया। अब क्या है, जहाँ जहाँ ये चीज़ लिखा हुआ मिलेगा डी वाई बटे डी एक्स, इन सबको खोजेंगे। एक यहाँ पर है, फिर एक यहाँ पर है। देखा आपने कितनी जगह पर है डी वाई बटा डी एक्स, तीन जगह पर है, तो कॉमन लेंगे, तीनों जगह पर से क्या करेंगे, कॉमन लेंगे। तो डी वाई बटे डी एक्स हमने क्या किया, कॉमन लिया, बचा क्या, इसके बगल में एक्स स्क्वायर है तो ये बचेगा, इसके बगल में क्या है, टू वाई है तो ये बचेगा। इसके बगल में क्या है, थ्री वाई स्क्वायर है तो ये बचेगा। कोष्टक बंद हो गया, ठीक है। हमने इसके बगल का एक्स स्क्वायर लिखा, इसके बगल का टू वाई लिखा और इसके बगल का थ्री वाई स्क्वायर लिखा। बराबर चिन्ह लगा के अब जिसको नहीं लिखा गया उसको दाहिने पक्ष में बराबर के लिख दिया जाएगा, उधर ले जाके। देखो ये क्या y इंटू टू एक्स यानी टू एक्स वाई उधर चला जाएगा दाहिने पक्ष में, minus two x y plus x उधर चला जाएगा माइनस में x, y square into one sorry y square into one उधर जाएगा माइनस का वाई स्क्वायर, ठीक है। बाकी सब तो बाएं पक्ष में लिखा हुआ है। थ्री एक्स स्क्वायर को भी अगली बार ले जाएंगे उधर, क्योंकि ये यहीं पर हमने लिख दिया है। अब क्या करते हैं, ध्यान से देखिए। अब क्या करते हैं, ध्यान से आप देखिए। ये जैसे है वैसे रहेगा, डी वाई बटे d x, x square plus two y plus three y square बराबर minus two x y minus x minus y square, और थ्री एक्स स्क्वायर भी दाहिने पक्ष में जाएगा तो माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है। अभी पूरा ब्रैकेट, ये जो पूरा कोष्टक लिखा हुआ है ना, ये चला जाएगा दाहिने पक्ष में बटा के नीचे। तो डी वाई बटे डी एक्स बराबर, इन सब में माइनस चिन्ह कॉमन ले लीजिए, तो पहले एक्स वाला पद लिखेंगे तीन एक्स स्क्वायर, तब वाई वाला लिखेंगे प्लस वाई स्क्वायर, फिर plus two x y plus x बटे में ये चीज़ x square plus two y plus three y square. ये हुआ आपका आंसर। एक बार मैं रीचेक कर लेता हूँ इसको, ठीक है, एक बार मैं इसको दोहरा लेता हूँ, कहीं मिस्टेक नहीं ना। देखिए प्रथम फलन द्वितीय का अवकलन प्लस द्वितीय फलन प्रथम का अवकलन, ठीक है, प्रथम फलन द्वितीय का अवकलन, द्वितीय फलन प्रथम का अवकलन, ठीक है, एकदम सही है, एकदम सही है, मस्त है, ठीक है। आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप हमारा और वीडियो यूट्यूब पे देख लो, नहीं तो फिर बैच ज्वाइन कर लो।
ये देखिए, ये दो सवाल है, इसमें क्या है, दो सवाल है, एक ये है और एक ये है, ठीक है ना। तो पहले इसको करेंगे फिर इसको करेंगे। चलिए, x बराबर a theta minus sine theta, theta के सापेक्ष अवकलन होगा डी एक्स बटा डी थीटा बराबर ए, थीटा का अवकलन वन माइनस साइन थीटा का हो जाएगा कास थीटा। बस अब इधर आ जाओ और d y by d theta करो, ए वन का जीरो होगा, कास थीटा का होगा माइनस में साइन थीटा, जे अवकलन हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको समीकरण नंबर एक मान लेंगे, इसको समीकरण नंबर दो मान लेंगे। हमेशा डी वाई जिसमें लिखा रहे उसी में दूसरे पहले वाले से भाग देंगे, यानी डी वाई अंश में रहेगा और डी एक्स हर में रहेगा। तो समीकरण दो में एक से भाग देने पर लिखेंगे, समीकरण दो में एक से भाग देने पर, ठीक है। देखते जाओ, घबराना मत और कहीं जाना मत। देखो डी वाई बटे डी थीटा समीकरण दो का बायां पक्ष ये है, फिर समीकरण एक का बायां पक्ष डी एक्स बटे डी थीटा, डी वाई बटे डी थीटा का मान यहाँ से ले लेंगे ए माइनस में साइन थीटा, डी एक्स बटे डी थीटा का मान यहाँ से ले लेंगे ए ब्रैकेट में one minus cos theta, one minus क्या है कास थीटा, ठीक है। अब क्या करेंगे, आप गौर से देखो, अब मजा आएगा त्रिकोणमिति का। बच्चे कहते हैं त्रिकोणमिति बड़ा आसान है, तो डी थीटा डी थीटा क्या होगा, कट जाएगा, बचेगा डी वाई और डी एक्स, बच गया आपका डी वाई बटा डी एक्स। ए से ए कट गया दोनों, ऊपर आपका माइनस में साइन थीटा और नीचे वन माइनस कास थीटा का सूत्र लिख दीजिए। कास थीटा का सूत्र लिखेंगे वन माइनस दो sine square theta by two, D Y by D X बराबर माइनस में साइन थीटा का सूत्र क्या हो जाएगा, दो sine theta by two into cos theta by two, और ये कोष्टक खुलेगा तो वन वन कट जाएगा, तो बचेगा दो sine square theta by two, ठीक है, समझ में आ रहा। फिर इसके आगे हम क्या करेंगे, इसके आगे देखिए, इसके आगे देखिए आप, इसके आगे बताता हूँ।
D y by d x बराबर दो से दो क्या होगा, कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा, साइन से साइन भी कटेगा, एक साइन और ऊपर कास बचेगा, अरे साइन साइन कट गया, दो दो कट गया, नीचे साइन दो बार है तो एक बार साइन नीचे बचेगा, साइन थीटा बाई टू। तो कास बटे साइन क्या होता है, काट होता है, कास बटे साइन क्या होता है, काट होता है। तो d y by d x बराबर माइनस में काट थीटा बाई टू, ये हुआ आपका आंसर। देखो बच्चों, सवाल चार नंबर का है, फ्री फंड में नंबर नहीं मिलेगा, मेहनत करना ही पड़ेगा, ठीक है। चलिए एक और सवाल आपको हम बताते हैं, बड़ा शानदार है ये भी, बहुत जानदार है ये भी, और काफ़ी ये मज़ेदार है, छोटा है, आसान है, ठीक है ना। तो आसान सवाल सीखना है कि नहीं सीखना सबको, बोलो सीखना है ना, आ जाओ। देखो जितना लिखा है इसे लेके चलना है और ये लाइन लाना है, इसको हल करते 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 आपको इस लाइन पर पहुंच जाना है, बस इस सवाल का मतलब सिर्फ इतना सा है। तो कैसे करेंगे देखिए, लिखेंगे y बराबर five cos x minus three sine x, ठीक है। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो हो जाएगा d y by d x बराबर पाँच, कास का हो जाएगा माइनस में साइन एक्स, माइनस तीन कास साइन का हो जाएगा कास एक्स, साइन का क्या हो जाता है अवकलन कास एक्स। ये एक बार अवकलन हुआ, एक बार और अवकलन करिए। क्यों दो बार करेंगे अवकलन, क्योंकि इसमें दो घात लगा यहाँ ना, तो उससे पता चल रहा कि दो बार अवकलन करना है। तो माइनस पाँच साइन का अवकलन कास एक्स माइनस तीन कास का अवकलन माइनस में साइन एक्स, ठीक है। तो d two y upon d x square बराबर, अगर हम माइनस कॉमन ले लें, इसमें से सिर्फ माइनस कॉमन लें तो पाँच कास एक्स, एक माइनस कॉमन हो जाएगा तो माइनस तीन साइन एक्स बचेगा। देखो यहाँ पर क्या है, हमने ये माइनस और जे माइनस कॉमन ले लिया तो पाँच कास माइनस तीन साइन यही बचा है, बचा है ना। बोलिए आगे देखिए ध्यान से, पाँच कास एक्स माइनस तीन साइन एक्स, इसका मान क्या है, इसका मान y है, तो इसकी जगह पर, इसकी जगह पर क्या लिखेंगे, y लिखेंगे, क्या लिखेंगे, y, क्लियर। तो यहाँ पर हो जाएगा d two y upon d x square बराबर माइनस में ये क्या है जो बड़े कोष्टक में ये y है, क्या है, y है। अब बेटा माइनस वाई बाएं पक्ष में आएगा, जो पहले से बाएं पक्ष में लिख लो d two y upon d x square, minus y बाएं पक्ष में आएगा प्लस वाई बराबर जीरो। यही तो हमें सिद्ध करना था, हमें क्या करना था, यही सिद्ध करना था। ठीक है, समझ गए। देखिए हमें सिर्फ यही लाना था, ध्यान दीजिए। देखिए यही चीज़ आ गया, चार नंबर मिल गया। हमको लगता है ये सवाल ज़्यादा आसान था, ये सवाल कम मेहनत में ज़्यादा नंबर दिलवा दिया आपको। ठीक है, तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन एक बात याद रखना, अच्छा लगा हो तो कमेंट में अपने मन की बात ज़रूर लिखना, जहाँ पर दिक्कत हुई हो वो भी लिखना। पेड कोर्स लेने की इच्छा हो तो तुरंत ले लीजिए, लेट मत करिए। ठीक है, बैच में आने की इच्छा हो तो तुरंत आइए, लेट मत करिए, क्योंकि लेट करते करते आपका एग्जाम आ जाता, फिर आप कुछ नहीं पाते हो। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.